Good morning everyone, I am Gunjan Chohan. How are you? I hope you are fine. Today we will do chapter 15, A Day of Hard Work. Let's take a look into the list of some of the people whom we see around us. आईए, अब हम इस chapter में उन लोगों के बारे में पढ़ते हैं, जो हमारे जिन्हें हमां आसपास देखते हैं, हमारे आसपास जो काम करते हैं, जो दिखते हैं हमें, उन लोगों के बारे में हम इस चैप्टर में पढ़ेंगे. दुल जी और इस वाइफ दानी वर्क ओने कंस्ट्रक्शन साइट, देएर देश्टार्ट अल्ली इन दे मौर्निंग, दानी प्रिपेर्स फूर्ट दाट शी और दुल जी विल हैब इन दे आफ्टरनून, दुल जी और उसकी पत्नी दानी एक कंस्ट्रक्शन साइट पर, मतलब एक निर्मान कारिय जहाँ पर निर्मान चर रहा होता है, घर वगेरा बन रहा होता है, वहाँ पर काम करते हैं, उनके दिन के शुरुवाद सुभा से होती है, दानी भोजन तयार करती है, और दोफेर में उसे और दुल जी को जो दोफेर का वो खाना खाते हैं, वो भोजन लोक अप तयार कर लेती है, सुभा ही तयार कर लेती है, वे दीन में लगभग 10 गंटे जो हैं वो काम करते हैं वे उची मारते बनाने के लिए इट, सिमेंट की बूरियां और लोहे की चड़ों मतलब सर्ये को ले जाते हैं शाम तक वे बहुत ठक जाते हैं दीन भर की मेहनत के बाद घर लोटते समय वे कुछ सबजियां, आटा, बुर्दाल खरीकते हैं ठीके To cook their meal, दुलजी और दानी लीव इने टेंपरेरी शैड, other workers also live there Most of these workers have come from nearby villages These workers send all the money they earn back to their families who live in villages दुलजी और दानी do not have the time or the money to go for a movie or do anything else Once a month, they have some पानी पूरी from the street vendor उनके भोजन पकाने के लिए, वो क्या-क्या खरीद के लाते थे? सबजी, दाल और आटा ठीके? दुलजी और तानी एक अइस्ताई शैड में रहते थे? ठीके? अन्य जो workers थे वो भी वहां रहते थे? इसमें से जो अधिकान श्रमिक्स थे? मतलब जो बहुत सारे workers ऐसे भी थे, जो कहा रहते थे? आसपास के गाउं से आते थे? ठीके? ये जो workers थे वो अपने कमाय हुए सबी पैसो को अपने परिवार को वापस बहिच देते थे? जो काउं में रहते थे? दुलजी और दानी के पास फिल्म जाने के लिए भी टाइम नहीं था और पैसा भी नहीं था महिने में, लेकिन महिने में वो क्या करते थे? एक बार स्ट्रीट वेंडर से कुछ पानी पूरी खाते थे ठीके? दीपा वर्क्स इन अ सूपरमार्केट इन अ मॉल मैंने अधर गलत से खाते थे? दीपा लेवित अ मॉझे जाएंगा और यंगर बत्यूद विख फ्यार से कूरी प्सुए लोग्या बाराइख टीपा की ओज़िगा से लिएंगा से भी एंट देन आफ जीपार इन गुड़ की और दीपा प्या वजबार्ट टीपा इन अ सम sometimes she goes for a movie with her friends from work अब दीपा के बारे में पढ़ेंगे दीखे दीपा एक मॉल में एक सूपर मार्केट में काम करती थी उसके साथ कई और अन्य लड़कियां भी थी जो काम करती थी दीपा उसकी माँ और छोटे भाई के साथ रहती थी वह कॉलेज नहीं जाती थी क्योंकि उसके अपने परिवार की कमाई में सहिता करनी थी ठीके दीपा अपने लिगे थोड़े पैसे रखती थी और अपना अधिकांश मतलब जो ज़्यादा से ज़्यादा वैतन जो रहते थी अपनी सैलली वो अपनी मां को दे देती थी दीपा के पास काम पर एक लबा दीन था mentioned दीन भर वो काम करती थी ठीके अपने off day पर मतलब छुट्टी वाले दिन वो क्या करती थी वे घर में अपनी मा की help करती थी और कभी-कभी वह काम जो काम करती जिन दोस्तों के साथ उनके साथ वो भी देखने जाती थी Joseph works as a nurse in a hospital. His wife Suja works as a teacher. They have two children. Sometimes Joseph works during the night while at other times he has to go to work during the day. When he is on night duty, he comes home when Suja and the children are leaving for school. He has a bath, sleeps and then starts preparing dinner. Suja is also tired when she comes home. They both help the children with their studies. Joseph has an early dinner and leave for work. When he has day duty, the family can spend more time together. On Sunday, they visit their relatives or relax at home. Joseph जो है वो एक अस्पताल में नर्स का का काम करता है और उसकी पतनी जो सूजा है वो टीचर है. मतलब एक स्कूल में शिक्षिका का का काम करती है. ठीकिए उनके दो बच्चे हैं. कभी कभी क्या होता है? जोसेफ रात के दोरान काम करता है. जबकि अन्य समय में उसे दिन में काम पर जाना पड़ता है. जब वह नाइट ड्यूटी पर होता है तब वह घर आता है तब तक सूजा और जो बच्चे हैं वो स्कूल के लिए निकल रहे होते हैं वह इस्तान करता है सोता है और फिर रात का खाना तयार करता है घर आने पर सूजा भी ठक जाती है वह दोनों ही पढ़ाई में बच्चो की मदद करते हैं जोसेप जो है वो डिनर करता है और वर्क के लिए काम के लिए निकल जाता है जब उसके पास दिन की ड्यूटी होती है जब जोसेप जो है वो दिन की ड्यूटी पर जाता है तो परिवार एक साथ अधिक समय बिता पाता है और रहिवार को वे अपने रिष्टेदारों से मिलने जाते हैं या फिर घर पर आराम करते हैं गोपाल वर्क्स हैसे गार्टनर इन मैनी हाउसे इस डे स्टार्टेट इवन बिफोर सन्राइज वेन गोपाल कई घरों में माली का काम करता है गार्टनर मतलब माली उसका दीन सुर्योदय से पहले शुरू होता है जवह चाय बनाती आ है और फिर कुछ चपाती और कड़ी को अपने साथ ले जाता है साथ बज़े तक गोपाल अपनी साइकल पर बैठ जाता है बैठ गया ठीक है गोपाल को गोपाल लड लफ्ट लेड़ लेड़ उपाल लेड उन्हें प्राट गोपाल लेड़ लेद लेड बैब करता है He takes a short rest in the afternoon. It is dark by the time he gets home to his small room. His family lives in a town in another state. He goes to meet them once a year. For him, his plants are like his family and gardening is both work and play. He says, गोपाल जो है वो पोधों से प्यार करता है और वह पूरे दिन कड़ी महनत करता है. कुदाई करता है, बीच बोना, लॉन में पानी डालना, मतलब गार्डन में पानी डालना, जाड़ीों को ट्रिम करना, गिरे उवे पत्तों को एक उसमें खटा करना. ठीके वह दोफेर में थोड़ा आराम करता है जब तक वह अपने छोटे से कमरे में रहता है तब तक अंधेरा हो जाता है उसका परिवार दूसरे राज्य में एक कस्बे में रहता है वह साल में एक बार उनसे मिलने जाता है उसके लिए पेड़ पोधे ही उसके परिवार की तरह है और वो जो है वो गार्डनिंग को अपना काम और खेल दोनों समझता है तो आज हमने कुछ आसपास के पीपल्स के बारे में पढ़ा लोगों के बारे में जाना ठीके एंक्यू